ये बात तो आपको भी पता है कि फर्मानिनाज ने गरीबी भरे दिन देखे लेकिन इंटरनेट ने इनके जिन्दगी बदल डाली दोस्तों रातो रात फर्मानिनाज इंटरनेट पर वाइरल हुई और लोगों में ये च्छा गई लोग आज ने पसंद कर रहे हैं फर्मानिनाज सोसल मीडिया से आई कमाई से ही अपना घर चला रही है अब सवाल यहाँ पर यह है कि लगातार फर्मानी बिबादों से क्यों घिरती जा रही है और इसको लेकर योगी आदितिनात का भी बड़ा बयान आया है मैं आपको पहली बार इस चैनल पर योगी आदितिनात का बयान सुनाने वाला हूँ दोस्तों फर्मानिन आज ने पूरी दुनिया के सामने अपनी बात रखते वे कहा था कि कलाकार का कोई धर्म नहीं होता वो हिंदू के भजन भी गाती है और मुस्लिम से जुड़े कव्वाली भी गाती है लेकिन कुछ मुस्लिम संगठन की लोग इस बात को हजम नहीं कर पाए और लगातार वो लोग फर्मानी का विरोध करते जा रहे हैं और फर्मानी पर बता जा रहा है कि फत्वा भी जारी कर दिया था और कुछ दिन पहले फर्मानी ने सीम योगी आदित नाथ से जुड़े भी गाने काये थी जिसको लेकर काफी ज़्यादा चर्चा थी और कुछ कटर पंथियों ने इसका विरोध भी किया लेकिन बहुत सारी मुसल्मान इनका समर्थन भी कर रहे हैं इनके गाने में किस तरीके से ये कहती दिख रही है कि आएंगे तो योगी ही और एक बार फिर से हर हर संबू गाना गाकर ये पूरी तरीके से बिबादों में फस चुकी है दोस्तों फरवानिनाच का बीजेपी के कई नेताओं ने समर्थन किया है और उन्होंने भी कहा है कि कलाकार का कोई धर्म नहीं होता और इसको लेकर वाकई में वो लोग एकसन मिलेने वाले हैं और बताया तो यहां तक जा रहा है कि सियम योगी आदितनाथ ने भी फरवानी की आवाज की तारीब की है इस वीडियो को जादा से जादा सेर कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए आगे के अबडेट के लिए चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए नमस्कार